हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है JK Study Online। तो दोस्तों लेकर आ चुके हैं आपके लिए एक बार फिर से एक बढ़िया सा वीडियो जो कि ACCOUNTANCY AND BOOKKEEPING से जो है हम आपके लिए लेकर आए हैं, जो आपके आने वाले अकाउंट असिस्टेंट और बाकी सब एग्जाम्स में जो है हेल्पफुल साबित होने वाला है, जिसमें भी ये सिलेबस अकाउंट्स वाला आपको देखने को मिलता है। तो तो दोस्तों ये जो है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाला है ये वीडियो, और कितना हेल्पफुल साबित होता है आप जो है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो शुरू करूं उससे पहले आप सभी को बता देना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पर नए हो या फिर आपने हमारे चैनल को पहली बार विजिट करा हुआ है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो है बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। ठीक है दोस्तों, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करते रहिए हमारे सारे सारे वीडियोज़ को। पहला सवाल जो है वो हमारी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों। तो पहला जो सवाल है वो हमारी स्क्रीन पर ये रहा, जिसमें कहा गया है what is the last step of accounting as a process of information, है ना। तो आपको बताना है कि लास्ट स्टेप ऑफ अकाउंटिंग जो है as a process of information वो क्या है, ठीक है ना, कौन सा होगा। Recording of data in books of accounts, ठीक है, ऑप्शन ए। बी ऑप्शन कहता है preparation of summaries in form of financial statements. C option कहता है communication of information and D option कहता है analysis and interpretation of information. तो इसमें से कौन सा सही वाला होने जा, होने जा रहा है आपका, ठीक है। अगर आपको आइडिया नहीं है तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, बोले तो कम्युनिकेशन ऑफ इंफॉर्मेशन जो है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। ये है आपका दूसरा सवाल जिसमें कहा गया है the amount received और रिसीवेबल है, जो अमाउंट रिसीव्ड या फिर रिसीवेबल है बाय सेलिंग एसेट्स, है ना, एसेट्स को सेल करके गुड्स और सर्विसेज is noun as, ठीक है ना, उसको क्या कहा जाएगा, रिसिप्ट कहा जाएगा, प्रॉफिट कहा जाएगा, इनकम कहा जाएगा, फिर गेन कहा जाएगा। तो दोस्तों इसको क्या कहा जाता है, इसको रिसिप्ट कहा जाता है, ठीक है ना, ये आपका करेक्ट आंसर इसमें हो जाता है। काफ़ी बेसिक है ये। चलिए then ये हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री जिसमें कहा गया अकाउंटिंग सर्व्स एज अ, ये हिस्टोरिकल डेटा के तौर पे सर्व करता है, कमोडिटी, लैंग्वेज या फिर all of this. A B C D चारों ऑप्शंस मैंने आपको बताए, आपको बताना है कि इनमें से इसका सही वाला जवाब क्या है, ठीक है दोस्तों। इसका जो सही वाला आंसर है वो ऑल ऑफ these होता है, ठीक है, ये वाला। Then voucher is prepared for, है ना, किसके लिए जो है वाउचर को प्रिपेयर करा जाता है, कैश रिसीव्ड एंड पेड के लिए, कैश क्रेडिट सेल के लिए, कैश क्रेडिट परचेज के लिए या फिर all of the above. A B C D चारों ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए, आपको बताना है कि इनमें से इसका आपका सही वाला आंसर जो है वो क्या होने वाला है। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे पूछा जा रहा है और क्वेश्चन नंबर फोर का जो सही वाला आंसर है वो क्या है दोस्तों, वो है हमारा ऑप्शन डी, ये वाला, ठीक है।
Then ये है हमारा अगला सवाल, इसमें आपको बताना है कि which of the following is correct है ना, इनमें से कौन सा जो है करेक्ट ऑप्शन हमें देखने को मिलता है। Liabilities is equal to assets plus capital, assets is equal to is equal to liabilities minus capital, ठीक है ना, या फिर capital is equal to assets minus liabilities, ठीक है, या capital is equal to assets plus liabilities. तो इसमें से आपके हिसाब से कौन सा सही वाला ऑप्शन होने वाला है? क्वेश्चन नंबर फाइव आपसे पूछा जा रहा है और क्वेश्चन नंबर फाइव का जो सही आंसर है वो आपका हो जाता है ऑप्शन सी, ठीक है, ये वाला। चलिए then ये है दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर, जो कि काफी मजेदार सवाल है। इसमें कहा गया the journal entry to record the sale of services on credit should include, ठीक है ना, जर्नल एंट्री जो होती है to record the sale of services on record should include, क्या इंक्लूड करती है? Options are debit to debtors and credit to capitals, B option कहता है debit to cash and credit to debtors, C option कहता है debit to fees income and credit to debtors, and D option कहता है debit to debtors and credit to fees income. So A B C D चारों ऑप्शंस मैंने आपके लिए पढ़ लिए, आपको बताना है कि इसमें से सही वाला जवाब जो है वो आपका कौन सा होने वाला है। क्वेश्चन नंबर छह आपसे पूछा जा रहा है, ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर होने वाला है, ये वाला, ठीक है दोस्तों। The book in which all accounts are maintained is known as, है ना, वो किताब जिसमें सारे वो जो हमारे अकाउंट्स जो है मेंटेन किए जाते हैं उसको क्या कहते हैं? कैश बुक कहते हैं, जर्नल कहते हैं, परचेजेस बुक कहते हैं या फिर लेजर कहते हैं। ए बी सी डी मैंने आपके लिए चारों ऑप्शन पढ़ लिया, आपको बताना है कि सही वाला इसका आंसर जो है वो क्या होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन और इसका आप हम सबको बताए उसको हम लोग जर्नल कहेंगे, ठीक है ना, ये वाला जो है ऑप्शन भी आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। Then ये हमारा है सवाल नंबर आठ जिसमें कहा गया है which of the following is the rule for debit of nominal account, है ना, आपको बताना है कि इनमें से जो है which is a rule for debit of nominal account. Options are debit the receiver, B option कहता है debit what comes in, C option कहता है debit all expenses and losses, and D कहता है all of the above. So A B C D चारों ऑप्शंस मैंने आपके लिए पढ़ लिए, आपको बताना है कि सही वाला जवाब जो है वो इनमें से कौन सा होने वाला है आपका, ठीक है। तो इनमें से जो सही जवाब आपका है वो है आपका ऑप्शन सी, जो कि हमारा debit all expenses and losses आपका हो जाता है, ठीक है दोस्तों। Then ये है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन जिसमें कहा गया the amount due from customers which could not be recovered and requires to be written off is booked into, ठीक है ना। The amount due from customers है ना, वो amount which is due from customer which could not be recovered है ना, है ना, जो रिकवर नहीं हो सकता, and requires to be written off is booked into, है ना, कहाँ उसको बुक किया जाता है। Options are bad debt recovered account, cash withdrawal में, गुड्स विड्रॉन या फिर बैड डेप्ट अकाउंट में। सो ए बी सी डी चारों मैंने आपको ऑप्शंस बता दिए, आपको बताना इसका सही वाला जो आंसर है वो आपका क्या होने वाला है। तो इसका जो सही वाला आपका जो आंसर है वो है आपका ऑप्शन कौन सा वाला, ए, ठीक है, ये वाला बैड डेप्ट रिकवर्ड अकाउंट। चलिए ये है आपका क्वेश्चन नंबर टेन जिसमें कहा गया है each account in ledger is opened on separate, है ना। Each account in ledger is opened on separate register पे, बुक पे, जर्नल पे या फिर पेज पे। ए बी सी डी चारों ऑप्शंस मैंने आपको बता दिए, आपको बताना है कि इसका सही वाला जवाब जो है वो क्या है। ठीक है दोस्तों, तो आपको पता है कि ये होगा हमारे सेपरेट पेज पे, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, ये है आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन जिसमें कहा गया double column cash book records, है ना। ये जो हमारा डबल कॉलम कैश बुक है ये रिकॉर्ड करता है all transactions, cash and bank transactions, only cash transactions या फिर only credit transactions. A B C D चारों ऑप्शंस मैंने आपके लिए पढ़ लिए, आपको बताना है कि इसका सही वाला आंसर जो है वो आपका कौन सा हो जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका सही वाला आंसर जो है वो है आपका कैश एंड बैंक ट्रांजेक्शन्स। ठीक है, ये वाला। चलिए देन हम आपसे जो है ये हमारे वीडियो का आज का आखिरी सवाल है, छोटा सा वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया था। ये टॉप के ट्वेल्व क्वेश्चंस जो है मैंने आपके लिए इकट्ठा करे हुए थे। So how much kind of cash book, है ना, आपको बताना है कि हाउ मच काइंड ऑफ जो है हमारा कैश बुक होता है। ऑप्शंस आर टू, थ्री, फोर या फिर none of them. A B C D चारों ऑप्शंस मैंने आपके लिए पढ़ लिए, आपको बताना है कि सही वाला आंसर कौन सा है, तो सही वाला आंसर है आपका ऑप्शन सी, ये वाला। चलिए दोस्तों, तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो यहीं पे खत्म होता है। कितना हेल्पफुल आपके लिए साबित हुआ आप जो है कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। तो मिलता हूँ आपके साथ अपने अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।